आज हम आपसे शेयर करेंगे चटपटे आलू के mirch ke pakode. बहुत ही टेस्टी बनेंगे और बहुत ही इजी तरीका होता है इसे बनाने का और इसे भरवा पकौड़ा भी आप कह सकते हैं, bharwa mirchi ke pakode. तो चलिए आज हम आपसे बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी तरीके से बनने वाला bharwa mirchi ke pakode share करेंगे। तो शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, welcome to cook with Arfa channel. तो bharwa mirchi ke pakode बनाने के लिए यहाँ पर मैंने हरी मिर्चें ले ली है। ये मोटी वाली है लेकिन बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं है और इसमें तीखापन बिल्कुल भी नहीं होता है। और अब हम इसे बीच से कट लगा लेंगे और इसके अंदर से सारी बीज को हम अलग कर लेंगे। तो देख सकते हैं आप, तो इसे हम आर पार कट नहीं करेंगे, बस जहाँ से मैंने कट किया बस उसी तरीके से कट कर लेना है और अंदर से सारे बीजों को हम निकाल लेंगे। इसी तरीके से हम बाकी मिर्चों के अंदर के भी बीज को निकाल लेते हैं। तो वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो बस आप देख सकते हैं चाकू को किस तरीके से पकड़ना है और बस आर पार करके कट नहीं करना है, बीच से हम कट लगाएंगे और इतना कट लगाना है कि अंदर से हम बीज को निकाल सकें और इसमें हम चटपटे आलू को भर सकें। तो आप देख सकते हैं हाथों से भी निकाल सकते हैं, चाकू की मदद से भी निकाल सकते हैं और आप चाहें तो इसे चम्मच की मदद से भी निकाल सकते हैं। इसमें तीखापन नहीं है इसलिए हाथ से भी आसानी से आप निकाल सकते हैं और आपको चम्मच से भी निकालने का तरीका दिखा देते हैं। तो बस इस तरीके से हम कट कर लेते हैं और चम्मच से भी हम सेम जैसे हम चाकू से हाथ से निकाल रहे थे बस चम्मच से भी हम उसी तरीके से निकालेंगे। चम्मच से आसानी से निकल जाता है और बिल्कुल भी बीज नहीं रहेगा चम्मच से निकालेंगे तो। बस थोड़ा सा एहतियात करते हुए ताकि मिर्च पूरी तरीके से टूट ना जाए। तो देख सकते हैं सभी मिर्चों को मैंने कट लगा के अंदर से सारी बीजों को निकाल लिया है। तो सभी मिर्चें हमारी रेडी हो चुकी है। यहाँ पे हम बीज का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, इसे हम साइड में रख देते हैं। तो चलिए एक बाउल ले लिया है, इसमें हम डालेंगे पाँच उबले हुए आलू, अच्छे से मैश करके ले लिया है। और इसमें हम ऐड करेंगे ढाई बड़ा चम्मच चॉप किया हुआ प्याज और एक बड़ा चम्मच हरी मिर्च हम ऐड करेंगे बारीक चॉप करके। और यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ले ली है। और अब हम इसमें सूखा मसाला ऐड करेंगे, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर और आधी छोटी चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला का पाउडर ऐड करेंगे और आधी छोटी चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे आमचूर का पाउडर। आप चाहें तो यहाँ पर भुना हुआ ज़ीरा पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर ऐड किया है, आधी छोटी चम्मच हम नमक ऐड कर लेंगे। अब सभी चीज़ों के साथ हम आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे चटाकेदार यानी चटपटा सा आलू मसाला तैयार है। तो अब हम मिर्ची के अंदर भरेंगे इसे।
तो ये बहुत ज़्यादा मोटी वाली मिर्ची नहीं है तो चम्मच से ये उतने अच्छे से भर नहीं पा रहा था। तो बेहतर है कि अगर आपके पास इस तरह की मिर्ची हो तो हाथ से ही भरिएगा। तो लेकिन मैंने अच्छे से भर लिया है मिर्ची में चम्मच से, आगे हम हाथ से भी भरेंगे। तो इसी तरीके से बाकी मिर्चियों के अंदर भी आलू मसाला को हम भर लेते हैं। तो पहले मिर्ची को लेंगे, उसको थोड़ा सा फैला लेंगे, उसके बाद हम आलू मसाला लेंगे और अंदर अच्छे से भर लेंगे, बिल्कुल कोने कोने तक हम इसे भर लेंगे और जितना आ जाए उतना डाल देना है। तो बस आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप चाहें तो इस आलू मसाले में पनीर को भी ऐड कर सकते हैं, या तो घर में अचार हो उसे आप शामिल कर सकते हैं, या तो अचार का मसाला थोड़ा सा शामिल कर सकते हैं। तो बहुत ही टेस्टी बनेंगे और भी चटपटेदार हमारे mirchi ke pakode तैयार होंगे। अब बच गए हैं हमारे यहाँ पर आलू मसाला, तो हम इसके आलू के पकौड़े बना देंगे। तो बस आलू को हम गोल गोल कर ले रहे हैं। तो यहाँ पर चार आलू के पकौड़े बनने के लिए रेडी हैं और आलू मसाला सभी मिर्चों के अंदर शामिल हो चुके हैं। तो आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त दिखने में लग रहे हैं। तो चलिए अब हम बेसन का बैटर रेडी करेंगे। तो मिर्ची के पकौड़ा को डिप करने के लिए यहाँ पर हम ले लेंगे डेढ़ कप बेसन और इसमें हम ऐड कर लेंगे एक चौथाई चम्मच लाल मिर्चों का पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला का पाउडर और यहाँ पर हम आधी छोटी चम्मच नमक को शामिल कर लेंगे और यहाँ पर हम अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद एक चुटकी हम मीठा सोडा ऐड करेंगे, यानी बेकिंग सोडा, और उसके बाद हम इसे मिक्स करते हुए पानी डालकर एक बेहतरीन सा बैटर रेडी करेंगे। ना ही बिल्कुल गाढ़ा और ना ही बिल्कुल पतला, इतना गाढ़ा होना चाहिए कि मिर्ची अच्छे से कोट हो जाए और उसे हमें फ्राई करने में आसानी हो। तो आपको दिखा सकते हैं कि इतना गाढ़ा होना चाहिए। देखिए, तो आप देख सकते हैं बैटर इतना गाढ़ा होना चाहिए कि आराम आराम से गिरे और ये डायरेक्ट ना गिरे तो समझ जाइए ये मिर्च में अच्छे से कोट हो जाएगा और अच्छे से हमारी mirch ke pakode बनकर तैयार होंगे। तो बैटर रेडी है, इसमें हम मिर्च को डिप करेंगे और बिल्कुल अच्छे से डिप कर लेना है ताकि आलू मसाला हमारा बाहर ना आए। तो बस आप देख सकते हैं जो भी एक्स्ट्रा बैटर हो वो निकल जाता है। तो अब इसे हम फ़ौरन तेल में ऐड करेंगे। तो यहाँ पर तेल गरम हो चुका है, फ्लेम को मीडियम पर रखना है और उसके बाद हम mirchi ke pakode ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप दो से ज़्यादा या तीन से ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं ऐड कीजिएगा, तो ही हमारे mirchi ke pakode अच्छे से रेडी होंगे। तो बस आप देख सकते हैं अच्छे से फ्राई कर लिया है, इसे हम निकाल लेंगे। अब इसी तरीके से बाकी मिर्चों के पकौड़े भी हम ऐड करके फ्राई कर लेते हैं। तो ज़्यादा इसे फ्राई करने में टाइम नहीं लगता है, बहुत ही कम वक्त में हमारे मिर्ची के पकौड़े रेडी हो जाते हैं। तो बस आप देख सकते हैं सभी हमारे bharwa mirchi ke pakode तैयार हैं और दिखने में भी खूबसूरत लग रहे हैं और खाने में भी बहुत ही लाजवाब था। तो चलिए बचे हुए आलू मसालों को हमने गोल गोल पकौड़ा बनाने के लिए तैयार किया था, इसे हम अच्छे से बैटर में कोट कर लेंगे और इसे फ़ौरन तेल में डालते हैं और अच्छे से हम आलू पकौड़ा भी रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर आलू का पकौड़ा भी बनकर अच्छे से तैयार हो चुका है। तो चलिए इसे भी हम फटाफट निकाल लेते हैं और अब बारी है सर्व करने की। तो चलिए फटाफट हम सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे bharwa mirchi ke pakode तैयार हैं। साथ ही हमने बचे हुए आलू से आलू का पकौड़ा रेडी कर लिया है और साथ में हमने हरी चटनी भी रख दिया है। आप इसे सॉस के साथ या तो चाय के साथ या तो इमली की चटनी के साथ या तो आप इसे बग़ैर किसी चटनी के साथ भी खा सकते हैं। इसे हम कट करके आप इसके अंदर की फिलिंग को दिखाते हैं। तो आप देख सकते हैं ज़बरदस्त तरीके से हमारे mirchi ke pakode रेडी हुए हैं। ऊपर से अच्छे से बेसन का कोटिंग किया हुआ, अंदर से मसाले वाले आलू ज़बरदस्त लगा हमें। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे बड़े सभी को पसंद आएंगे। बच्चों को सॉस के साथ दीजिए
और आप सब खाइए हरी चटनी के साथ। तीखी तीखी चटनी बहुत ही टेस्टी लगे हमें इस चटनी के साथ। अगर आपको इस तरह की चटनी चाहिए तो मेरे चैनल पर मौजूद है, आप ज़रूर देखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो आलू के पकौड़े हैं उसे भी मैंने कट करके आपको दिखाया, ज़बरदस्त लगा हमें। और mirchi ke pakode को चटनी के साथ डिप कीजिए और खाइए, बहुत ही टेस्टी लगेंगे। और बारिशों के मौसम में इस तरह की रेसिपी तो सबको चाहिए, तो ज़रूर बनाइए और मुझे सब्सक्राइब करते हुए जाइए और वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपकी रेसिपी कैसी बनी। तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक आसान सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।